तो यहां पर हम देखेंगे कि दाहिंदू के शॉर्ट नूट में हमें क्या-क्या पढ़ना है 3rd September के तो चलिए देखते हैं यहां परिख्लैम्सिया यूजिंग बायो मार्कर ठीक है तो इसके बारे में देखेंगे यॐ रिलेटिड तो यह परिख्लैमसिया जो है यह वन ओफ दल्डउफ हाई प्ललड प्रेशर है यह और यह condition होती है एक तरीकी की high blood pressure disorder होता है यह जो की during pregnancy होता है और इसमें क्या होता है low dose aspirin at early age ठीक है तो इसमें बता रहे हैं कि 16 week का जब gestation period रहता है तो उस समय क्या करता है यह की reduce कर सकता है जो risk होता है डवलप होने का preeclampsia अब इसमें क्या कोता है जा रहे है कि जो early identification होता है needed to initiate intervention तो early identify हो पाई इसलिए जरूरी होता है कि इसको pre-identify किया जाया पता लगाया जाया कि यह problem है कि नहीं जिसमें क्या होता है high blood pressure होता है एक तरीके से hypertension disorder होता है आगे देखेंगे liquid biopsy क्या है तो liquid biopsy एक तरीकी का blood test होता है जिसमें detect करते है cancerous tumor को ठीक है इसी में यह पूरा एक ही article है जो हम discuss कर रहे हैं यहाँ पे देख रहे है जो preeclampsia से related तो इसमें क्या बताया जा रहा है यहाँ पे आप देखो कि जो liquid biopsy होती है एक blood test होता है जिसमें detect करते है cancerous tumor को और यह जो tumor होता है वो grow करता है pieces can break off and circulate in your blood stream तो उसके बाद blood stream में circulate कर जाता है अब biomarker की बाद करें तो एक biological characteristics है ठीक है biomarker biological characteristics can be objectively measured and identified तो इसको measure किया जार सकता है और identify किया जार सकता है यह biomarker की बाद चल रहे हैं यहाँ पे liquid biopsy जो कि अभी just हमने देखा कि कैसे blood test होता है तो उससे related liquid biopsy approach that measure क्या measure करती है यह DNA amethylation level को चेक करती है यह blood में may improve क्या करती है detection of pregnancies detect करती है pregnancy risk developing preeclampsia and early stage ठीक है science and tech का देखो AI on x-rays to detect TV cases तो इसमें क्या है AI algorithm QNR की बात की जाए developed by Mumbai based cure AI तो यह cure AI जो Mumbai based है उसके द्वारा develop किया गया है can help detect people वो help करता है detect करने के लिए people को with presumptive TV तो presumptive TV से detect करने के लिए है early and less than a minute में यह identify कर लेता है तो बस यह आज हमारा छोटा सा ही था जो हमें short note में discuss करना था जादा नहीं है तो आज मैं सिर्फ आपको short note ही provide कर रही हूँ तो thank you so much मिलती हूँ मैं आपको next video के साथ thanks for watching और हाँ मैं आपसे एक request यह करना चाहूँगी कि आप लोग video देखो पूरी video देखा करो और जो भी चीज़े है मतलब मैं कोशिश करती हूँ कि आपको कोई भी चीज़ छूटे ना तो बस thank you मिलती हूँ next video के साथ सकता हूँ